Hello friends, myself Arun Yadav and welcome back to another important video. Friends, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम सब स्टडी करेंगे workshop technology के टॉप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आपका UPCET LEET 2022 या फ्यूचर LEET EXAM के लिए, साथ ही साथ आपका IPU LEET 2022 या फ्यूचर LEET EXAM के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आज का सेशन रहने वाला है। तो जो भी स्टूडेंट UPCET LEET या IPU LEET या स्लाइट या हरियाणा LEET या किसी भी टाइप के LEET की तैयारी करते हैं तो वो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, ठीक ना, और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। और फ्रेंड्स, अगर चैनल पे अगर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन प्रेस कर लें, ताकि मेरी आगे आने वाली हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन हमेशा आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता दूं कि इसके पहले हमने बहुत सारे लेक्चर अपलोड कर रखे हैं अपने चैनल पे, और साथ ही साथ workshop technology के कई सारी वीडियोस अपलोड है। प्लेलिस्ट में जा कर के आप देखेंगे तो आपको वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। साथ में engineeringmechanics के भी वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगी। तो जो भी स्टूडेंट को विधिवत तरीके से LEET EXAM की तैयारी करनी है वो इस चैनल को पे अगर जुड़े रहते हैं तो उनको कंप्लीट तैयारी करवा दी जाएगी इस चैनल के माध्यम से, ठीक ना। तो चलिए आज का सेशन बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, ठीक ना, क्या बताया जा रहा है कि the machining allowance provided on patterns depends upon. देखिए क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है कि अगर कोई भी आप पैटर्न का निर्माण करते हैं या जो भी पैटर्न होता है उस पर जो भी आप मशीनिंग अलाउंस देते हैं, प्रोवाइड करते हैं, तो वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है ये आपको बताना है, ठीक ना। मान लो कोई भी आपका पैटर्न है और उस पैटर्न पे आप छूट देते हैं, मशीनिंग अलाउंस देते हैं, ठीक ना, तो उस पर आप कौन कौन सी मतलब कि चीज़ें डिपेंड करती है उस पैटर्न पे, ये आपको बताना है। तो सबसे पहले आपका आता है टाइप्स ऑफ कास्टिंग मेटल, यानी कि किस तरीके से आप मेटल का यूज़ करते हैं, कास्टिंग मेटल का कितने टाइप की कास्टिंग मेटल का यूज़ करते हैं, मतलब लोहा, टीना, चांदी या ग्लास या किस टाइप के मेटल का आप यूज़ करते हैं, ये आपको ज़रूरी होना चाहिए, ठीक ना, उस पैटर्न का। साथ में उसी पैटर्न के जितने भी कास्टिंग होते हैं उसको साइज और शेप की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक ना। उसके बाद आपको किस मेथड से उस कास्टिंग को कर रहे हैं ये आपको ज़रूरी चीज़ होती है, ठीक ना, कि कास्टिंग आप एक्सट्रूजन से कर रहे हैं कि रोलिंग से कर रहे हैं कि हार्ड रोलिंग से या कोल्ड रोलिंग से या फोर्जिंग से या किसी भी टाइप से अगर कास्टिंग कर रहे हैं तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो जितनी भी मैंने टॉपिक बताया उस सारी चीज़ें ऑप्शन में आपके हैं, ठीक ना, कि the machining allowance provided on patterns depends upon types of casting metals पे भी डिपेंड करते हैं, साथ में साइज और शेप ऑफ कास्टिंग पे भी डिपेंड करते हैं, और उसके बाद आप कितने टाइप के कास्टिंग मेथड का यूज़ करते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ठीक है, तो जो कि आपका ऑप्शन जो चौथा है ऑल ऑफ दिस का है, तो ये आपका जो ऑप्शन होगा चौथा नंबर करेक्ट हो जाएगा, ठीक ना। चलिए अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, अगर कोई भी बच्चा अगर LEET EXAM के लिए तैयारी करता है तो मैं वो भी वही केवल क्वेश्चन करवाता हूँ जो LEET EXAM में पूछे जा चुके क्वेश्चन होते हैं, ठीक ना। तो आप इन क्वेश्चंस को बड़े ही ध्यान से देखना और पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या बोल रहा है कि in submerged arc welding an arc is produced between a carbon electrode and the work, metal electrode and the work, bare metal electrode and the work, two tungsten electrodes and the work. तो देखिए <clears throat> जब भी आप सबमर्ज्ड आर्क वेल्डिंग करते हैं तो वहाँ पे हम जो भी आपका आर्क जो जनरेट किया जाता है किसके किसके बीच में किया जाता है, तो वो किया जाता है आपका bare metal electrode and the work के बीच में किया जाता है। किसके किसके बीच में किया जाता है, तो बेयर मेटल इलेक्ट्रोड होता है और जो आपका वर्क पीस होता है उनके उनके बीच में ये आपका आर्क जनरेट किया जाता है, ठीक ना। चलिए अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या बोला जा रहा है क्वेश्चन अड़तीस number question, in shielded arc welding, यानी कि सील्डेड आर्क वेल्डिंग में क्या होता है, आप कौन सा यूज करते हैं फ्लक्स, ये आपको बताना है। तो देखो जब हम सील्डेड आर्क वेल्डिंग करते हैं तो वहाँ पे जो भी हमारी वेल्डिंग की राड होती है वो फ्लक्स की कोटिंग की गई होती है, ठीक ना, फ्लक्स की कोटिंग की गई होती है। तो जो कि आपका ऑप्शन नंबर सी में देखने को मिल जाएगा कि welding rod coated with fluxing material is used, यानी कि जो भी आपका राड हम यूज करते हैं फ्लक्स के कोटिंग की गया हम किया गया हम राड यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या बोला जा रहा है कि in a die casting method the molten metal is forced into mould under high pressure. ये आपको बताना है कि करेक्ट है या इनकरेक्ट है, ये आपको बताना है। देखिए जब भी हम डाई कास्टिंग मेथड करते हैं तो जो भी हम मोल्टन मटेरियल को फोर्स करते हैं, यानी कि जितना भी हमारा मोल्टन मेटल होता है और ये राइजर और स्क्रू पिन के मदद से हाई प्रेशर से ये अगर पैटर्न के अंदर जाता है तो वो क्या होता है, तो हाई प्रेशर पे ही जाता है, ठीक ना। तो ये आपका ऑप्शन सही है, करेक्ट वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, लो प्रेशर नहीं होगा, हाई प्रेशर ही होगा, ठीक ना। आगे की तरफ बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये बोल रहा है कि in a centrifugal casting method the impurities are collected in the centre of the casting. ये आप सही है या नहीं ये आपको बताना है। तो सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग मेथड में जो भी आपकी इम्प्योरिटीज जो कलेक्ट की जाती है वो सेंटर ऑफ कास्टिंग के मदद से ही आप क्या करते हैं तो कलेक्ट करते हैं। तो ये आपका ऑप्शन यस वाला करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन ये बोल रहा है कि in hard chamber die casting machine, यानी कि hard chamber die casting machine में क्या होता है ये आपको बताना है। Melting pot is separate, melting pot separate नहीं होता है। Melting pot is an integral parts of the machine, ये वाला सही है, ठीक ना, ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या बोला जा रहा है कि the electrodes used in used in spot welding have a tip of stainless steel, aluminium, copper, brass. Question में ये बताना है कि जो भी आपको स्पॉट वेल्डिंग में जो भी आप इलेक्ट्रोड यूज करते हैं तो उसका टिप किस चीज़ का बना होता है। देखो इलेक्ट्रोड यानी कि ऐसा इलेक्ट्रोड होता है, और टिप किसको बोलते हैं, इसके बाहरी वाली नुकीले चीज़ को, ठीक ना। तो ये इसका टिप जो होता है, ये वाला हिस्सा किस चीज़ का बना होता है, तो ये आपका बना होता है कापर का। किसका बना होता है, तो कापर का। यानी कि स्पाट वेल्डिंग में जो भी आप इलेक्ट्रोड यूज करते हैं उसका टिप कापर का बना होता है, ये आप याद कर लीजिए, ठीक ना। चलिए अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या बोला जा रहा है कि blanking and piercing operation can be performed simultaneously in a simple die, progressive die, compound die, combination die. तो ब्लैंकिंग और पियर्सिंग ऑपरेशन करते टाइम हमको कंपाउंड डाई का यूज करते हैं, कंपाउंड डाई हम यूज करते हैं, ठीक ना। चलिए अगले नंबर क्वेश्चन ये बोल रहा है कि a pattern maker shrinkage rules considers. Pattern maker shrinkage rules consider कब किया जाता है? ऑल पैटर्न अलाउंस इस गलत है, ओनली श्रिंकेज अलाउंस। श्रिंकेज की बात की जा रही है ना, श्रिंकेज रूल कंडीशन की बात की, की जा रही है, तो आपको ओनली श्रिंकेज अलाउंस ही टिक करना है, ठीक ना। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the tolerance produce by a shell moulding process of casting. इस टाइप के एक और क्वेश्चन करवा रखा है, ठीक ना। आप प्रीवियस ईयर को, प्रीवियस लेक्चर को देखेंगे तो उसमें आपको देखने को मिल जाएगा कि the tolerance produce by a shell moulding progress of casting is zero, मतलब कि देखो ये minus zero point two M M से लेकर के ये आपका होता है plus zero point two M M तक, ठीक ना। यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले नंबर क्वेश्चन की तरफ। क्या बोला जा रहा है कि galvanizing is a zinc diffusion process, process of coating zinc by hot dipping, process used for making the phosphate coating on steel, none of the above. तो गैल्वेनाइजिंग एक ऐसी प्रोसेस है जब हम जिंक का कोटिंग करते हैं किसके थ्रू, तो हार्ट डिपिंग के through. Option number B correct हो जाएगा, ठीक ना। गैल्वेनाइजिंग क्या होता है, तो हम जिंक का कोटिंग करते हैं किसी भी मटेरियल के ऊपर या किसी भी मेटल के ऊपर, और किसके थ्रू करते हैं, तो हार्ट डिपिंग के थ्रू। और हार्ट डिपिंग क्या होता है ये मैंने प्रीवियस लेक्चर के माध्यम से समझा रखा है। देखिए अगला नंबर क्वेश्चन ये बोल रहा है कि the ferrous metals require more machining allowance than the non ferrous metals. True है या फॉल्स ये आपको बताना है। तो जो भी आपके फेरस मेटल्स होते हैं होते हैं उनको क्या होता है, अलाउंस देने की रिक्वायरमेंट होती है, और किस टाइप के अलाउंस देना देना होता है, तो नॉन फेरस मेटल की, ठीक ना। तो ये वाला ऑप्शन सही है, ट्रू वाला। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या बताया जा रहा है कि in a four high rolling mill there are four rolls out of which, यानी कि फोर हाई रोलिंग मिल में आपको क्या करना होता है, तो जो भी आपके दो रोलर लगे होते हैं, ठीक ना, अपोजिट डायरेक्शन में काम करते हैं, ठीक ना, ऐसे आपका फोर हाई रोल काम करता है। तो इसमें क्या होता है, जो भी आपके दो रोलर होते हैं वो वर्किंग रोलर होते हैं। क्या होते हैं, तो वर्किंग रोलर होते हैं, और दो होते हैं उसको बैकअप देते हैं, इसको चलाने के लिए बैकअप देते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक ना।
चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्रू एंड फॉल्स का क्वेश्चन है। When a pattern is made in three parts the bottom part is known as a cope. मैंने बताया था फ्रेंड्स, जब भी आप कितने मतलब पैटर्न को समझिए किस चीज़ का पैटर्न बना होता है, ऐसे समझाया था मैंने। ये एक पैटर्न है, ये तीन हिस्सों में बटा होता है, ठीक ना। तो सबसे ऊपर वाले को बोलेंगे आप ड्रैग, ड्रैग इसको बोलोगे कोप बॉक्स, और बीच वाले को बोलोगे cheek, C H double E K, cheek box. तो ड्रैग हो गया, ये कोप हो गया और ये चीक हो गया। देखिए क्वेश्चन में समझिए क्या बोला जा रहा है कि when the pattern is made in three parts the bottom part is known as cope. चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 49 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि when a pattern is made in three parts the bottom part is known as cope. तो मैंने बताया था, देखिए यहाँ पे पैटर्न ऐसे समझाया था कि जो पैटर्न होता है तीन हिस्सों में डिवाइड होता है, ठीक ना। तो सबसे ऊपर वाले हिस्सा को बोलते हैं कोप बॉक्स, क्या बोलते हैं कोप, इसको बोलोगे चीक, बीच वाले को चीक और नीचे वाले को बोलोगे ड्रैग, क्या बोलोगे ड्रैग बोलोगे। तो क्वेश्चन में समझिए क्या बोला जा रहा है कि when a pattern is made in three parts the bottom part is known as cope. Bottom part को कोप नहीं बोलते हैं, बॉटम पार्ट को आप ड्रैग बोलते हैं, ठीक ना। क्या बोलते हैं ड्रैग बोलते हैं। तो ये वाला फॉल्स वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक ना। चलिए और इस वीडियो का सबसे अंतिम नंबर क्वेश्चन जो कि आपका फिल इन द ब्लैंक से क्वेश्चन है, क्या ब-, बताया जा रहा है कि in welding the weld may be made either from left to right और फ्रॉम राइट टू लेफ्ट। ये बताना कि आप किस वेल्डिंग में आप किसी भी चीज़ को लेफ्ट टू राइट कर सकते हैं या राइट टू लेफ्ट आप कर सकते हैं, इजी वे में लाने के लिए वेल्डिंग प्रोसेस को, ठीक ना। कि किस आप वेल्डिंग मेथड में क्या करते हैं, वेल्ड को क्या कर सकते हैं कि राइट टू लेफ्ट कर सकते हैं या राइट से लेफ्ट कर सकते हैं। तो ये हम कर सकते हैं वर्टिकल में, ऐसे वर्टिकल में, या तो आप ऐसे भी वेल्ड कर सकते हैं या आप ऐसे भी वेल्ड कर सकते हैं, ठीक ना, ऐसे करके। तो ऑप्शन नंबर सी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर ये आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा, तो प्लीज़ इस लेक्चर को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।